अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आर्टी आज का अध्याए जीस्टी के बारे में हैं इसमें आप जानेंगे जीस्टी क्या है भारत में जीस्टी क्यों और कब लागो किया गया है जीस्टी के अंतर गयत कौन-कौन से डीलर्स आते हैं जीस्टी कितने प्रकार के होते हैं जीस्टी के अंतर कितने टैक्स लेब हैं इत्यादी दोस्तों, GST एक बहुत बड़ा टॉपिक है इस वीडियो में हम इसे सरल शब्दों में और कम से कम शब्दों में समझाने का प्रयास कर रहे हैं जिससे आप GST के बारे में जान पाएं पर ध्यान रखें, सरकार समय समय पर GST से संबंधित कुछ नए अमेंडमेंट्स याने की संशूधन करती रहती है इसलिए आप भी समय समय पर GST से संबंधित नई नई जानकारी लेते रहें GST के बारे में समझने से पहले हमें Tax के बारे में समझना होगा कि Tax क्या होता है सरकार को देश की प्रगती के लिए जैसे सड़क, पुल, स्कूल, अस्पताल, आदि के निर्मान के लिए विकास की योजनाओं के लिए देश की सुरक्षा के लिए रक्षा उपकरनों, हतियारों को खरीदने, बनाने के लिए इसे तरह अन्य सभी क्षेत्रों में काम करने के लिए धन की आवशक्ता होती है इसलिए सरकार प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से देश के नागरीकों से धने कठा करती है इसे tax कहते हैं भारत में दो तरह के tax लगते हैं Direct Tax यानि प्रत्यक्षकर और Indirect Tax यानि अप्रत्यक्षकर. Direct Tax से तातपर ऐसे Tax से है जो सरकार सीधे हम से वसूल करती है, जैसे Income Tax, Gift Tax, Wealth Tax. Direct Tax को समझने के लिए हम आपको Income Tax का उधारन दे रहे हैं. Income Tax हमारी आय के उपर लगने वाला Tax है. इसके अंतरगर्द हमें किसी निश्चित सीमा के बाद हमारी जो भी आय होती है, उस पर किसी निश्चित दर से सीधे सरकार को Tax देना होता है. Indirect Tax से तातपर ऐसे Tax से है जो सरकार सीधे हम से वसूल नहीं करती, बलकि जब हम कोई वस्तू खरीदते हैं या किसी से कोई सेवा यानि सर्विस लेते हैं, और उसके बाद वो व्यापारी या सर्विस प्रोवाइडर जब हमें उसका बिल देता है, तो उसमें माल या सर्विस के मूले के साथ कुछ Tax भी जुड़ता है, और बाद में वो व्यापारी या सर्विस प्रोवाइडर हम से वसूला गया Tax सरकार को देता है, इस तरह के Tax को Indirect Tax कहते हैं, इसके अंतरगत GST, Way, Excise Duty इत्यादी आते हैं, चलिए आप समझते हैं, GST क्या है, GST का फुल फॉर्म है, Goods and Services Tax, ये तीन शब्दों से मिलकर बना है, Goods यानि माल या वस्तुएं, Services यानि सेवाएं, और Tax यानि कर, इस तरह से Goods and Services Tax का मतलब हुआ, माल या वस्तुओं और सेवाओं पर लगने वाला कर, पहले से ही Tax लगते आ रहे हैं, तो फिर GST की जरूरत क्यों बड़ी, और इसे क्या लाब है, तो इसको लगाने के कुछ मुख्य कारणों को समझ लेते हैं, पहला कारण है, GST लागू होने से पहले, हमारे देश में, व्यवसाई की प्रकृती के हिसाब से, राज्य सरकारे और केंद्र सरकार कही तरह के Tax लगाती थी, इन्हें समाप्त करके एक Tax लगाना था, सरकार ये Tax किस तरह लगाती थी, इसे समझने के लिए हम व्यवसाई को तीन मुख्य श्रेणियों में बाट रहे हैं, पहली श्रेणी है Manufacturers, ऐसे डीलर्स ये कंपनियां जो कच्चा माल खरीद कर, उससे उप्योग करने लायक माल या वस्तों का निर्मान करते हैं, और फिर उस तयार माल को अपने व्यापारियों या ग्रहकों को बेशते हैं, तो इस प्रकार के डीलर्स ये कंपनियां Manufacturers की श्रेणी में आते हैं, दूसरी श्रेणी है Traders की, Traders से ताथ पर ऐसी कंपनियों या डीलर्स से हैं जो केवल माल का व्यापार करते हैं, यानि तैयार माल खरीदते हैं और प्रॉफिट लेकर उसे बेश देते हैं, यहाँ पर माल से ताथ पर ऐसी वस्तू से हैं जिसका हम व्यापार करते हैं, जैसे कोई व्यापारी कपड़े का व्यापार करता है तो कपड़ा उसके लिए माल है, तीसरी श्रेणी है Service Providers की, Service Providers से ताथ पर ऐसी कंपनियों से हैं जो केवल सेवा यानि सर्विस देने का काम करती हैं, जैसे टेली कॉम सर्विसेज, ट्रांस्पोर्ट कंपनिया, एडविटीजमेंट सर्विस, इंस्टॉलेशन सर्विस आदी, तो इस प्रकार से हमने देखा कि काम के आधार पर व्यवसाय को तीन श्रेणियों में बाटा जा सकता है, जब भारत में GST लागू नहीं हुआ था, तो उस समय कंपनियों या टीलर के नीचर और माल के आधार पर अलग अलगतर हगे टेक्स लगते थे, सरकार ने 1 जुलाई 2017 को इन सारे टेक्स को खतम करके इनकी जगह पर एक टेक्स GST लगा दिया, इसमें अभी कुछ अपवाद भी हैं, जैसे टीजल, पैट्रोल, शराब, इत्यादी पर अभी भी वेट और अन्य टेक्स ही लग रहे हैं, अभी इन्हें GST में नहीं लिया गया है, पहले देश में कई तरह के टेक्स थे और हर टेक्स के लिए व्यापारी को अलग-अलग कागजी खाना पूर्थी करनी होती थी, बलकि कई तरह के व्यापारियों को जैसे मैनुफेक्टरर्स को तो पर्चिस टेक्स, एक साइज वेट, सेंट्रल सेल्स टेक्स सभी देना होते थे, और इन सभी के लिए तरह-तरह के कागजी रिकॉर्ड भी रखना पड़ते थे, ये सब करना व्यापसाई करने वालों के लिए एक बड़ा-भारी सिर्दर था, GST आने के बाद इस तरह की अलग-अलग कागजी खाना पूर्थी खतम हो गई है, अब व्यापसाई को सिर्फ GST का एक ही रिकॉर्ड रखना होता है, साथ ही इसमें एक महत्वपुन बात ये है कि GST इतना सरल है कि इससे संबंदित सभी काम व्यापारी खुद बगैर किसी मदद के आसानी से कर सकते हैं, अब हम आपको बताते हैं GST लगाने का दूसरा कारे, इसकी अवधारना है One Nation, One Tax, यानि कि एक देश, एक कर, जिससे कि पूरे देश में एक जैसी कर प्रणाली हो, इसको भी हम थोड़ा विस्तृत रूप से समझ लेते हैं, हमारे पूरे देश में अलग-अलग राज्य सरकारें एक ही आइटम पर अलग-अलग दर से टेक्स लगाती थी, उससे ये होता था कि एक ही आइटम अलग-अलग राज्य में अलग-अलग मुल्य पर मिलता था, जिस स्टेट में टेक्स रेट कम होता था, वहां माल का मुल् उधारन के लिए एक टीवी बनाने वाली कंपनी पूरे देश में अपने डिस्टिब्यूटर्स के द्वारा 10,000 रुपए में एक टीवी बेशती थी, इस मुल्य में Value Added Tax यानी Rate अलग से लगता था, जो कि उत्तर प्रदेश में 25 प्रतिशत और मध्य प्रदेश में 15 में 11,500 रुपए में मिलता था, GST लागू करके सरकार का उद्देश इस विसंगती को दूर करना था, इस तरह के Tax Difference के कारण जिस State में Tax Rate कम होता था, कई व्यापारी वहां से माल खरीद कर, जिस State में Tax Rate ज्यादा होता था, वहां बगैर बिल के माल बेश देते थे, बिना ब उद्दारन था, कि जिस राज में Tax Rate ज्यादा होता था, वहां Tax चोड़ी भी बड़े इसतर पर होती थी, इसे भी एक उद्दारन से समझ लेते हैं, कई व्यापारी मध्य प्रदेश से 11,500 रुपए में टीवी खरीदते थे और उत्तर प्रदेश ले जाते थे, ले जाने का खर्चा 100 रुपए आता था, और उस टीवी को 400 रुपए का मुनाफा लेकर 12,000 रुपए में उत्तर प्रदेश में बेच देते थे, और इस तरह टीवी बेचने पर वो बिल नहीं देते थे, अब इसका बड़ा नुकसान उत्तर प्रदेश के इमानदार व्योपारियों को ह होता था, जो कि 10,000 रुपए का टीवी और उस पर यूपी गवर्मेंट का 25 प्रतिशत वेट यानि 2500 रुपए, कुल मिलाकर 12,500 रुपए में एक टीवी बेच दे थे, जबकि बिना बिल का टीवी 12,000 में बिक रहा था, तो ऐसे में इमानदार व्यापारी का माल कैसे के बावजूद भी टेक्स यूपी सरकार को नहीं मिलता था, यही हाला देश के अन्य राजियों के भी थे, GST आने के बाद देश के सभी राजियों में किसी भी प्रोड़क्ट पर लगने वाला टेक्स एक समान हो गया है, अब आप देश के किसी भी राजियों में कोई भी प्रोड़क्ट खरीदें, उस पर एक ही टेक्स रेट है, जैसे कि अब एलेक्ट्रोनिक्स आइटम्स पर पूरे देश में 18 प्रतिशत टेक्स रेट है, बस यही कारण है कि बगैर बिल का कारूबार समाप्त हो गया है, जिससे इमानदार व्यापरी भी खुश है, और समान टेक्स होने से जिस प्रदेश में माल बिक रहा है, टेक्स भी उसी प्रदेश की सरकार को मिल रहा है, चलिए अब बात करते हैं कि GST नंबर किसे लेना आवश्यक है, GST नंबर के लिए भारत सरकार ने देश के सभी राज्यों को दो कैटेगरी में बाटा है, नॉर्मल कैटेगरी और स्पिशल कैटेगरी, पहले बात करते हैं नॉर्मल कैटेगरी की, अगर किसी व्यापारी के माल का टन ओवर किसी फैनेंशल एयर में, यानि किसी वर्ष के एक अप्रेल से लेकर के अगले वर्ष के 31 मार्ष तक की अवधी में 40 लाग का हो जाता है, तो उस व्यापारी को GST नंबर लेना आनिवारे हैं, इसी तरह सर्विस प्रोवाइडर के लिए 10 ओवर की ये लिमिट 20 लाख रुपे की है, इसके अंतरगत ये सभी राज्या आते हैं, इसमें तेलंगाना के डीलर्स को ये छूट दी गई है कि वे चाहें तो नॉर्मल कैटेगरी में जाएं और चाहें तो स्पेशल कैटेगरी में जा सकते हैं, अब बात करते हैं स्पेशल कैटेगरी की, अगर किसी व्यापारी के माल का टन ओवर किसी फैनेंशल येर में 20 लाग से अधिक हो तो उस फ्यापारी को GST नंबर लेना अनिवारे हैं इसी तरह सर्विस प्रोवाइडर के लिए ये लिमिट 10 लाग रुपए है इसके अंतरगत पुदुचेरी, मिखाले, मिजोरम, त्रिपुरा, मनिपुर, सिक्केम, नागालेंड, अरुनाचल प्रदेश और उत्तराखन ये सब राज़ आते हैं अब यहाँ पर आपके मन में एक सवाल आ सकता है कि टर्न ओवर क्या होता है तो चलिए ये भी बता देते हैं आपके व्यापार में किसी भी फैनेशियल एर में जो टोटल सेल होगा यानि सभी तरह के सेल्स जैसे कैश सेल्स, क्रैडिट सेल्स मिलाकर चाहे वो टेकसिबल हूँ, चाहे एक्जम्टेट हूँ या अनि किसी भी तरह के हूँ, इन सभी को मिलाकर उस वर्ष का टैन ओवर कहलाएगा उपरोक्त लिस्ट में आप अपने राज्य का नाम और बताए गए टैन ओवर को देखकर ये निर्ने ले सकते हैं कि आपको GST नंबर लेना ज़रूरी है या नहीं यदि लेना हैं तो किस कैटेगरी में यदि आपका टैन ओवर जो हमने बताया है उसके अनुसार नहीं है और फिर भी आप GST नंबर लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं अब हम आपको बता देते हैं कि GST Registration के लिए कितने प्रकार की स्कीम्स है यदि आपको GST नंबर चाहिए तो उसके लिए आपको GST Registration करवाना होगा GST Registration की दो स्कीम्स हैं Composition स्कीम और Regular स्कीम आप अपने बिजनस की जरूरत के हिसाब से इन में से किसी में भी अपना रिजिस्ट्रीशन करवा सकते हैं इन दोनों स्कीम्स को हम डिटेल में बता देते हैं पहले बात करते हैं Composition स्कीम के बारे में Composition स्कीम छोटे व्यापारियों के लिए है इसे भी तीन भागों में बाटा गया है पहला Manufacturers and Traders दूसरा Restaurant जहाँ पर Alcohol Serve नहीं किया जाता है और तीसरा Service Providers अब आपको पहले बताते हैं Manufacturer और Trader के लिए Composition स्कीम के बारे में इसकी अंतरगत वो डीलर्स आते हैं जो किसी भी तरह के माल का निर्मान करते हैं या व्यापार करते हैं इसकी अंतरगत आने वाले व्यापारी के Turnover की अधिकतम लिमिट किसी भी Financial Year में 1.5 करोड है यानि उसका Turnover 1.5 करोड से अधिक नहीं होना चाहिए यहाँ पर एक बात ध्यान रखें कि North Eastern States यानि उत्तरपूर्वी राजियों और उत्तरा खंड के लिए ये लिमिट 75 लाख रुपे है और अब बताते हैं Service Provider के लिए Composition Scheme के बारे में इस स्कीम में वो डीलर्स Registration करवा सकते हैं जो Service देने का काम करते हैं Service Provider के Turnover की लिमिट 50 लाख है यानि उसका Turnover किसी एक Financial Year में 50 लाख से अधिक नहीं होना चाहिए अब चलिए बात करते हैं उन नियमों की जो Composition Scheme लेने के बाद आपके Company पर लागू होंगे पहला नियम है इस स्कीम में आने वाला व्यापारी केवल अपने राज में ही माल बेच सकता है यानि राज के बाहर माल नहीं बेच सकता हाँ, वो अपने राज से और दूसरे किसी भी राज से माल खरीच जरूर सकता है दूसरा नियम है नो ITC अवलेबल, यानि Composition Scheme में व्यापारी को कभी भी ITC मतलब Input Tax Credit का लाब नहीं मिलता है अब इसको समझने के लिए पहले समझना होगा Input Tax Credit का मतलब क्या होता है जब भी कोई डीलर goods या service purchase करता है तो उस purchase पर GST भी देता है और जब वो government को अपना GST पे करता है तब खरीद पर दिये गए टेक्स की छूट लेता है और इस तरह की मिलने वाली छूट को IDC यानि Input Tax Credit कहते है Composite डीलर के मामले में पर्चिस पर चुकाए गए टेक्स की छूट नहीं निलती जैसे किसी Composite डीलर ने 10,000 में एक टीवी खरीदा जिस पर अठारा सो रूपए GST दिया है अब जब वो अपना GST भरेगा तो उसमें पर्चिस पर दिये गए GST के अठारा सो रूपए की छूट नहीं ले सकता तीसरा नियम है No GST Charge Composition स्कीम में रिजिस्टर डीलर जो भी सैल करता है उस सैल पर वो ग्राहक से GST वसूल नहीं कर सकता यानि वो बिल में GST लगा कर Goods और सर्विस नहीं बेच सकता जैसे कि उसने 10,000 रुपए में एक टीवी खरीदा जिस पर अठारा सो रुपए GST चुकाया और इस तरह से उसने सप्लायर को कुल 11,800 रुपए का पेमिंट किया और इसमें अपना प्रॉफिट 1200 रुपए जोड़कर उस टीवी को ग्राहक को 13,000 रुपए में बेच दिया अब वो इस 13,000 रुपए पर ग्राहक से किसी तरह का GST नहीं ले सकता चौथा नियम है कंपोजिशन स्कीम में मैनुफेक्चुरर और ट्रेडर्स को अपनी कुल सेल का एक प्रतिशत रेस्टरॉंट जहां पर की अल्कोहल सर्व नहीं किया जाता है उनको 5 प्रतिशत और सर्विस प्रोवाइडर को 6 प्रतिशत का GST अपने पास से भुक्तान करना पड़ता है जैसा कि अभी हमने आपको बताया था कि कंपोजिट डीलर ने 13,000 में एक टीवी बेचा और यदि वो ट्रेडर की श्रेणी में आता है तो उसे 13,000 रुपए पर एक प्रतिशत यानी 130 रुपए GST भरना होगा और जैसा कि हम आपको पहले ही बता चुके हैं ट्रेडर ये GST ग्राहक से वसूल नहीं कर सकता ये उसे अपने पास से ही भरना होगा पाचवा नियम है composition scheme में उसे बिल के उपर bill of supply लिक कर देना होता है जिससे ग्राहक को मालुम पर सके कि उसने जिससे माल खरीदा है वो composition dealer है छटवा नियम है composition scheme में व्यापारी को quarterly यानि तीन माहा में एक बार tax का भुक्तान करना होता है साथवा नियम है composition scheme में व्यापारी को हर बिल का हिसाब नहीं रखना होता है क्योंकि उसने ग्राहक से कोई tax ही नहीं वसूला है तो फिर सरकार उससे प्रतेक बिल का हिसाब क्यों ले उसे तो केवल हर तीन माह में GST, CMP8 और साल में एक बार GSTR4 रिटन फाइल करना होता है यहां रिटन से तात्पे रहे हैं आपने जो भी ट्रांजिक्शन किये हैं उनकी समरी देना अब ही हमने एक अमपोजिशन स्कीम के बारे में बात की आए अब Regular Scheme के बारे में समझ लेते हैं Regular Scheme में Turnover की कोई अधिकतम सीमा नहीं है और इसके अंतरगत आने वाला व्यापारी राजिके अंदर और राजिके बाहर दोनों जगह पर माल खरीद और बेच सकता है Regular Scheme के अंतरगत कुछ Rules और Regulations भी हैं आए उने समझ लेते हैं पहला है Regular Scheme के अंतरगत आने वाले व्यापारियों द्वारा जो भी माल या सेवाओं की खरीद की जाती है और उस खरीद पर जो भी GST चुकाया जाता है उसका ITC यानि Input Tax Credit प्राप्त हो जाता है इसका मतलब यह हुआ कि Government को Tax Pay करते समय खरीद पर दिये गए GST की छूट मिलती है दूसरा नियम है Regular Scheme के अंतरगत आने वाला व्यापारी जो भी माल अपने ग्रहक को बीशता है उस पर वो ग्रहक से GST वसूलता है इस तरह Cell पर वसूल किये गए GST को Output GST कहते हैं तीसरा नियम इस स्कीम में डीलर अपने Cell के Output GST से Purchase के Input GST यानी Input Tax Credit को घटाता है और इनके Difference का भुपतान सरकार को करता है सरल शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि वो अपने Cell पर वसूले गए GST में से Purchase के समय दिये गए GST को कम करके बकाया GST का भुपतान सरकार को कर देता है इसे एक उधारन से समझ लेते हैं मान लिजे कि आप एक Regular Scheme में Register Dealer हैं और आपने एक TV 10,000 रुपे मुले का खरीदा जिस पर 18 प्रतीशत से 1800 रुपे GST दिया यानी TV के लिए कुल 11,800 रुपे का भुखतान किया अब इस TV को आपने 10,000 के ओपर 3,000 रुपे का Profit लेकर 13,000 रुपे में बेचा जिस पर ग्राहक से 2,340 रुपे GST भी वसूला यानी कुल 15,340 रुपे लिए अब इसमें 2,340 रुपे आउटपुट GST कहलाएगा और 18,000 रुपे इनपुट GST कहलाएगा और आपको इन दोनों का Difference यानी केवल 540 रुपे ही सरकार को देना होगा इस तरह GST पे करने का फार्मूला हुआ आउटपुट GST माइनस इनपुट GST is equal to GST पेबल चौथा नियम है रेगिलर स्कीम के अंतरगरत व्यापारी अपने ग्राहकों से GST अलग से वसूल करता है इसलिए उसे सरकार को बताना होता है कि उसने किस बिल पर कितना टैξ वसूला है यानी उसे प्रतेक बिल का हिसाब देना होता है पाँचवा नियम रेगिलर स्कीम में व्यापारी अपने ग्राहक को जो इन्वोईस देता है उस पर Tax Invoice लिखा होना चाहिए छटा नियम है इसमें प्रतेक व्यापारी को हर माँ टैक्स जमा करना होता है और साथवा नियम इसमें व्यापारी को कुछ विटन्स जैसे GSTR 3B और GSTR 1 पाइल करना होते हैं यदि व्यापारी का टर्न ओवर पाँच करोड से ज्यादा है तो हर माँ और यदि पाँच करोड से कम है तो क्वार्टरली GSTR 3B और GSTR 1 भरना होते हैं इसी तरह कुछ और रिटन्स भी हो सकते हैं जिने अलग-अलग कंडिशन के हिसाब से भरना होते हैं यहाँ पर हमने आपको GST के Registration की दोनों स्कीम, Composition और Regular स्कीम के बारे में बता दिया है आई अब देखते हैं GST के लिए डीलर्स को Registration कहां और कैसे करवाना होता है सरकार नी One Nation One Tax के रूप में GST को लागू कर दिया है साथ ही इस टेक्स की पूरी प्रक्रिया को आसान बनाने के लिए Goods and Services Tax Network बनाया है जिसे शॉर्ट में GSTN कहते हैं GSTN ने एक GST Portal www.gst.gov.in बनाया है इस पूर्टल पर डीलर्स स्वयम GST से संबंधित अपने सभी काम ऑनलाइन कर सकते हैं इसके लिए उन्हें पूर्टल पर Registration करवाना होता है Registration करवाने पर उन्हें एक GST Identification नंबर दिया जाता है जिसे शॉर्ट में GSTN कहा जाता है ध्यान रखें GSTN यानि GST नंबर Pen Card के आधार पर ही मिलता है बिना Pen Card के Registration नहीं करवा सकते GST Registration के लिए आपकी Firm जिस भी तरह की है जैसे Proprietorship, Partnership, HUF या Company उसके Nature के हिसाब से आपको Document सब्मिट करना होगी तो चलिए अब समझते हैं GST नंबर का Format कैसा होता है GST नंबर 15 डिजिट का होता है जिसमें आगे के दो डिजिट State Code होते हैं जैसे कि हम मध्य प्रदेश के व्यापारी हैं तो यहां हमारा State Code 23 आ रहा है फिर ये 10 डिजिट हमारे Pen के होते हैं तेरवे नंबर का डिजिट हमें ये बताता है कि किसी एक Pen से कितने रिजिस्ट्रेशन हुए हैं चौदवे नंबर पर जो डिजिट है वो ऑटमाटिकली जनरेट होता है और लास्ट डिजिट को चेक कोड कहा जाता है जो एरर को डिटेक करता है चलिए अब हम आपको बताते हैं GST नंबर कितने दिन में मिलता है GST Registration के लिए Online Apply करने के बाद आपको एक Reference नंबर दिया जाता है जिसकी सहायता से आप GST Portal पर अपनी सिधी देख सकते हैं अगर GSTN यानि Goods and Services Tax Network को कोई आपती नहीं होती है तो तीन से चार दिनों के अंदर आपके इमेल और मुबाइल नंबर पर GST-IN यानि GST नंबर जारी कर दिया जाता है चलिए अब देख लेते हैं GST में कितने प्रकार के डीलर्स होते हैं इसमें दो प्रकार के डीलर्स होते हैं Registered Dealers और Unregistered Dealers Registered Dealers से तातपर है ऐसे व्यापारी जो GST नंबर लेते हैं यानि GST का Registration करवाते हैं इसके भी दो प्रकार होते हैं जैसा कि हमने आपको पहले बताया था यदि व्यापारी ने Registration करते वक्त Regular Scheme ली है तो वो Regular Dealer कहलाता है और यदि उसने Composition Scheme ली है तो वो Composition Dealer कहलाता है आप बात करते हैं URD यानि Unregistered Dealer की Unregistered Dealer उन्हें कहते हैं जिन्होंने GST नंबर नहीं लिया होता है यानि Customers या कोई बहुत ही छोटे व्यापारी वैसे Government इन दोनों को ही Consumer बानती है अब बात करते हैं कि GST कितने प्रकार के होते हैं अभी तक हमने GST क्या है इसमें कितनी Scheme होती है और कितने प्रकार के Dealer होते हैं इत्यादी अनिक जनकारी प्राप्त की अब बात करते हैं GST कितने प्रकार का होता है तो ये तीन प्रकार के होते हैं, SGST यानि स्टेट GST, CGST यानि सेंट्रल GST और IGST यानि इंटीग्रेटेज GST. जब कोई regular dealer अपने ही राज में किसी को माल बेशता है या किसी regular dealer से माल खरीदता है, तो इस माल की क्रै और विक्रै पर SGST और CGST लगाया जाता है. राज के अंदर इस प्रकार के क्रै विक्रै को इंट्रा स्टेट पर्जिस या सेल कहते हैं, माल लिजे किसी register dealer ने 1000 रुपए का माल बेचा, जो माल बेचा है उस पर 18% GST अप्लिकेबल है, तो register dealer उस ग्राहक से 1000 रुपए माल के और 180 रुपए टेक्स के लेगा, यानि कुल 1180 यहां पर एक महत्वपुन बात ध्यान रखें कि अपने ही राजी में माल बेचने पर इस टेक्स के दो हिस्से हो जाते हैं, जिसमें आधा यानि कि 9% CGST और आधा 9% SGST में विभाजित हो जाता है, तो बिल इस प्रकार बनेगा, माल का मुल्य 1000 रुपए, SGST और आधा 9% 90 रुपए, CGST और आधा 9% 90 रुपए, कुल 1180 रुपए, कहने का मतलब यह है कि अपने राज में लेंदेन होने पर, GST का आधा हिस्सा स्टेट गर्मेंट के पास SGST के रूप में और आधा हिस्सा सेंट्रल गर्मेंट के पास CGST के रूप में चला जाता है, जो व्यापारी Union Territory में आते हैं, जैसे अंडमान निकोबार, लक्षद्वीब, इत्यादी में, तो वो अपने सेल्स पर SGST के पजाए UTGST लगाते हैं, इसी तरह जब कोई Regular Dealer एक राज से दूसरे राज में किसी व्यापारी को माल बीचता है, या किसी Regular Dealer से माल खरीटता है, तो इस माल के क्रे और विक्रे पर केवल IGST लगाया जाता है, एक राज से दूसरे राज में इस प्रकार के क्रे विक्रे को Interstate Purchase या Sell कहते हैं, उसरे राज में 1000 रुपए का माल बेचा, जो माल बेचा है उस पर 18% GST applicable है, तो बिल बनेगा माल का मूल हजार रुपए, IGST at the rate 18% 180 रुपए, कुल 1180 रुपए, ये जो IGST है वो Central Government के पास जाता है और बाद में Central Government उसके दो भाग करती है, एक वो खुद रखती है और एक भाग उस State Government को देती है, जिस State में वो माल बिका है. चलिए अब बात करते हैं GST के अंतरगत आने वाले Tax Slap की. कौन से वस्तुपे कितना Tax लगेगा? ये निशित करने के लिए सरकार ने GST के अंतरगत आने वाले Goods और Services पर उनके उप्योग के हिसाब से, उन्हें अलग-अलग समुहों में बाट कर Tax Rate निशित किये हैं, जिने Tax Slap कहते हैं. सरकार ने GST के अंतरगत 0%, 5%, 12%, 18% और 28% के Tax Slap निशित किये हैं. दो चित्रों के माधियम से हम आपको बता रहे हैं कि सरकार ने कौन से आइटम्स पर कितने प्रतिशक Tax लगाया है? यह है पहला चित्र, और यह है दूसरा चित्र. अभी हमने जो इस वीडियो में बताया, उसकी माधवन बातों को हम फिर से चार्ट के माधियम से दिखा रहे हैं. अभी हमने जो इस वीडियो में बता रहे हैं. आपकी सुविधा के लिए इस वीडियो का पूरा पीडियेफ हम इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं. दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही. आगे की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि टैली प्राइम में GST कैसे एनेबल करते हैं और इस पर कैसे काम किया जाता है. थन्यवाद.